नमस्कार, Uttarakhand science education research centre में आप सभी का स्वागत है। USERC राज्य में प्रौद्योगिकी आधारित विज्ञान शिक्षा सुलभ करवाने हेतु कृत संकल्प है। आज के इस तकनीकी युग में शिक्षा पद्धति में सम्यक बदलाव की आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए शिक्षा के सभी स्तरों तक आईसीटी के समावेश से और विशेषज्ञों के माध्यम से विकसित ई कंटेंट सुदूर छात्रों एवं अध्यापकों हेतु उपलब्ध करवाया जा रहा है। हमारा विश्वास है कि ई कंटेंट एक मूल्यवान संसाधन के रूप में आपके चिंतन कौशल एवं रचनात्मकता में वृद्धि करने में सहायक होगा। धन्यवाद।
आइए दोस्तों, इस वीडियो में हम कुछ और उदाहरण करते हैं। पहला उदाहरण है ये। ये कहता है 1.01 की घात 10 लाख और दस हजार में से कौन सी संख्या बड़ी है? तो देखिए, यदि आप यहाँ पर देखते हैं 1.01 की घात 10 लाख को, तो यहाँ पर जो 1.01 है इसे हम दो पदों के योग में व्यक्त कर सकते हैं कुछ इस प्रकार से, एक प्लस ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो एक लिख सकते हैं, तो इसकी घात आ जाएगा 10 लाख। अब यहाँ पर हम लगा देंगे द्विपद प्रमेय, तो यहाँ पर क्या आ जाएगा 10 लाख सी ज़ीरो एक की घात 10 लाख जो कि एक ही आएगा, ठीक है। तो इस प्रकार से आ जाएगा एक गुणा ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो एक की घात ज़ीरो जो कि फिर से एक आएगा, समझ में आया। प्लस फिर से आएगा 10 लाख सी एक गुणा एक की घात 10 लाख माइनस एक यानी कि एक, ठीक है। और यहाँ पर आ जाएगा ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो एक की घात एक। समझ में आया इतना आपको। प्लस इसी प्रकार से यहाँ पर जो भी पद आएंगे वो कैसे होंगे, धनात्मक, क्योंकि यहाँ पर ए और बी दोनों धनात्मक हैं और यहाँ पर चिन्ह भी कैसा है, योग का है। तो यहाँ पर हम बाकी सब पद लिखने की जगह लिख देते हैं अन्य, तो यहाँ पर हम बाकी सभी पद लिखने की जगह लिख देते हैं कि अन्य धनात्मक पद। अब ये धनात्मक क्यों होंगे ये मैंने आपको समझा दिया है। अब यहाँ पर 10 लाख सी जीरो हो जाएगा एक के बराबर और ये पूरा ही हमें एक मिल जाएगा। प्लस ये आ जाएगा 10 लाख, क्योंकि एन सी एक, अगर आपको याद हो एन सी एक एन के बराबर होता है और एन यहाँ पर कितना है 10 लाख, गुणा यहाँ पर आएगा ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो एक प्लस अन्य सभी धनात्मक पद।
तो ये हमें क्या मिल जाएगा? ये आ जाएगा एक प्लस, यहाँ पर इन दोनों को आप गुणा करेंगे तो ये आ जाएगा दस हजार। इसे खुद से करके देखेंगे आप, ठीक है। प्लस यहाँ पर आ जाएंगे अन्य सभी धनात्मक पद। अब देखिए यहाँ पर हमें पूछा गया था कि इस पद में और दस हजार में से कौन सी संख्या बड़ी है। इस पद का जब हमने प्रसार किया तो हमें यहाँ पर क्या मिला? यहाँ पर हमें मिला कि ये दस हजार प्लस एक प्लस अभी आगे और भी धनात्मक पद हैं। अब यहाँ पर देखिए अगर हम दस हजार में एक को जोड़ रहे हैं तो बहुत ही स्वाभाविक सी बात है कि ये जो है ये दस हजार से अधिक हो जाता है और ये था किसके बराबर? एक पॉइंट जीरो एक की घात दस लाख। तो ये जो है ये बड़ा हो जाएगा किससे? दस हजार से। तो देखा आपने, द्विपद प्रमेय की सहायता से हमने ये भी पता लगा लिया। अब देखिए यहाँ पर दिखने में तो ये लग रहा है कि दस हजार ज्यादा बड़ा होगा, लेकिन जब हमने इसे थोड़ा हल किया तो हमने पाया कि ये वाला पद दस हजार से कई गुना अधिक है। मैं उम्मीद करती हूँ कि ये वाला उदाहरण आपको समझ में आया होगा। चलिए अब बात करते हैं अगले उदाहरण की। ये कहता है द्विपद प्रमेय का प्रयोग करके सिद्ध कीजिए कि छह की घात n माइनस पांच एन को जब पच्चीस से भाग दिया जाए तो सदैव एक शेष बचता है। तो देखिए यदि हमारे पास कोई संख्या a तथा b है और हम इन दोनों के लिए ये दिखा सकें कि हमारे पास एक q और एक r इस प्रकार से है कि a बराबर b q प्लस r है, तो हम यहाँ से क्या कह सकते हैं? हम यहाँ से कह सकते हैं कि a को यदि b से भाग दिया जाए, देखिए a को b से यदि भाग दिया जाए तो शेषफल यहाँ पर r और q यहाँ पर कोशेंट है, ठीक है। जैसे कि देखिए मान लीजिए a यहाँ पर नौ है और b यहाँ पर दो है, तो ऐसे में हम यहाँ पर क्या लिखेंगे? A बराबर दो गुणा चार प्लस एक, तो यहाँ पर चार हो जाएगा कोशेंट, इसे भजन फल भी कहते हैं, और एक हो जाएगा रिमाइंडर यानी कि शेषफल। समझ में आया? और इसे मान लीजिए हमने कहते हैं b है, ये तो आपको याद होगा। अब इसी प्रकार से यदि a यहाँ पर छह की घात n माइनस पांच एन है और b यहाँ पर पच्चीस है, तो हमें यहाँ पर क्या दिखाना होगा कि छह की घात n माइनस पांच एन बराबर है पच्चीस गुणा q। मान लीजिए q की जगह हमने k कह दिया, प्लस r की जगह हमें क्या लिखना है? एक, क्योंकि प्रश्न में ही कहा गया है कि हमें दिखाना है शेषफल एक बचता है। क्या आपको इतना समझ में आया कि हमें यहाँ पर ये क्यों दिखाना है? अब यहाँ पर हम कह सकते हैं जहां पर k कोई प्राकृत संख्या है, यानी कि वो प्राकृत संख्याओं के समुच्चय में है, तो हमें ये सिद्ध करना है। यदि मैं यहाँ पर छह की घात n की बात करूं तो इसे हम किस प्रकार से व्यक्त कर सकते हैं? क्या मैं इसे एक प्लस पांच की घात n लिख सकती हूँ?
लिख सकते हैं ना? तो चलिए पहले एक प्लस पांच की घात एन को ही हम देखते हैं कि द्विपद प्रमेय से इसका प्रसार क्या होगा। तो ये आ जाएगा एन सी जीरो एक की घात एन गुणा पांच की घात जीरो, दोनों ही एक आ जाएगा, प्लस क्या आ जाएगा एन सी एक, फिर एक की घात एन माइनस एक, तो मैं यहाँ पर इसे नहीं लिख रही हूँ क्योंकि वो एक ही आएगा, गुणा पांच आ जाएगा, प्लस एन सी दो पांच की घात दो, प्लस इसी प्रकार से क्या आ जाएगा हमारे पास एन सी एन पांच की घात एन, और ये क्या आ जाएगा एन सी जीरो, इसका मतलब एक प्लस एन सी एक आ जाएगा एन के बराबर, तो ये आ जाएगा पांच एन प्लस ये आ जाएगा पांच स्क्वायर गुणा एन सी दो प्लस इसी तरीके से यहाँ पर एन सी एन आ जाएगा एक, तो हमें मिल जाएगा पांच की घात एन। अब यहाँ पर देखिए एक प्लस पांच को मैं वापस से छह लिख सकती हूँ, छह की घात एन। अब यदि आपको यहाँ पर ये समझ में नहीं आ रहा कि हमने छह को इस प्रकार से लिखा ही क्यों था, तो वो इसलिए ताकि हमें ये इस प्रकार से मिल सके। अब यहाँ पर हमारा फायदा क्या हुआ, यदि आप देखेंगे दाएं पक्ष में हमें धनात्मक पांच एन मिल रहा है और जो हमें यहाँ पर सिद्ध करना है उसमें क्या है छह की घात एन माइनस पांच एन, तो हमें ये यहाँ से हासिल हो रहा है। देखिए छह की घात एन माइनस पांच एन क्या आ जाएगा, ये एक प्लस ये आ जाएगा पांच की घात दो गुणा एन सी दो प्लस इसी तरीके से ये आ जाएगा पांच की घात एन। अब यदि आप देखते हैं तो इन सभी पदों में हमें 25 क्या मिलेगा, कॉमन मिलेगा। देखिए पांच की घात दो कितना हो जाएगा 25, अब आगे आएगा पांच की घात तीन, तो वहां से भी हमें 25 कॉमन मिलेगा। समझ में आ रहा है ना आपको? तो यहाँ पर आ जाएगा एक प्लस, अब यहाँ से आप पांच की घात दो को कॉमन लेंगे तो बचेगा एन सी दो प्लस पांच गुणा एन सी तीन, और इसी प्रकार से यहाँ पर क्या आएगा प्लस पांच की घात एन माइनस दो, क्योंकि पांच की घात दो को तो हमने ले लिया है कॉमन, और ये आ जाएगा एक प्लस पांच की घात दो को हम लिख सकते हैं पच्चीस, ठीक है। और जो ये पूरे के पूरे पद हैं यानी कि इन पदों को हम के कह सकते हैं, तो चलिए इसे के लिख देते हैं। तो ये आ जाएगा पच्चीस के, और बाएं पक्ष में हमारे पास है छह की घात एन माइनस पांच एन। तो यहाँ पर इसी बात को हम इस प्रकार से भी लिख सकते हैं कि छह की घात एन माइनस पांच एन बराबर पच्चीस के प्लस एक, जहां पर के क्या है वो भी लिख लेते हैं, जहां के बराबर एन सी दो है ना, ये कोई प्राकृत संख्या आएगी, प्लस पांच गुणा एन सी तीन, ये भी कोई प्राकृत संख्या आएगी, प्लस इसी प्रकार से पांच की घात एन माइनस दो, तो ये भी कोई प्राकृत संख्या आएगी। और हम कह सकते हैं कि जो ये के है ये प्राकृत संख्याओं के समुच्चय में है। तो यहाँ से हमें जो सिद्ध करना था, आपको याद है ना हमें सिद्ध क्या करना था? ये, वो हम यहाँ पर सिद्ध कर चुके हैं। तो देखा आपने द्विपद प्रमेय की सहायता से हम ऐसे प्रश्नों को भी हल कर सकते हैं। मैं उम्मीद करती हूँ कि इस वीडियो से भी आपको काफी कुछ चीजें समझ में आई होंगी। तो यहाँ पर हमने थोड़े से अलग उदाहरण हल किए और सीखे कि यहाँ पर द्विपद प्रमेय हमारी किस प्रकार से सहायता करता है। तो अब मैं आपको ये कहूंगी कि इस वीडियो को देखने के बाद आपको भी खूब सारे उदाहरणों की प्रैक्टिस करनी है। जितना ज्यादा आप प्रैक्टिस करेंगे उतना ज्यादा आपको प्रश्न देखकर ही समझ में आने लगेगा कि इसकी जो अप्रोच है हमें शुरू कहाँ से करना है। ठीक है।